नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आज के हमारे नए वीडियो में। आज हम बताएंगे आपको कि शहतूत की खेती कैसे की जाती है। तो शहतूत की खेती करने से पहले आपको सबसे पहले चयन करना होगा कि हम पौधा बीज से तैयार करें या कलम वाला पौधा लगाएं। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा आपको कि आप बीज से तैयार करने के बजाय हाइब्रिड पौधा नर्सरी से ख़रीदें और आप खुद भी तैयार कर सकते हो कलम से। जैसे आपके पास पहले से कोई हाइब्रिड पौधा लगा हुआ है तो उससे आप उसकी कलम काट के 9 इंची की कलम लगा सकते हो। उससे आपका पौधा जल्दी ग्रो हो जाएगा। लगभग 3 महीने में तुरंत ही फल आना लग जाएगा। लेकिन उसको फल को आप तोड़ के फेंक दें, 12 महीने बाद ही फल ले। मार्च में इसका फल आने लग जाता है। जैसे ही आप फरवरी में कलम लगाओगे तो मार्च में इसमें फल आने लग जाएगा। उसको तोड़ के फेंक दे शुरुआत में, 12 महीने बाद में ही फल ले इसमें। इसके बाद में दोस्तों आप इसको कैसे आपको लगाना है, किस प्रकार से नर्सरी इसकी तैयार करनी है, यानी जैसे नर्सरी से आप पौधा लेकर आए या खुद तैयार कर रहे हो तो उसको आप जैसे फरवरी में कलम तैयार करी तो मार्च में आपका पौधा उसको थैली में रहने दें और जुलाई के आसपास आप खड्डे में शिफ्ट कर दें उस पौधे को। तो अगले मार्च तक आपको पौधा लगभग 4-5 फीट का हो जाएगा और उसमें आप फल ले सकते हो। और पौधे से पौधे की दूरी कम से कम आप 10 फीट रखें। और इसकी खेती लगभग 15 से 20 साल के लिए की जा सकती है। 15 से 20 साल तक फल देता है एक पौधा। यदि आप लंबे समय के लिए करना चाहते हो तो पौधे से पौधे की दूरी लगभग 15 फीट रखें, क्योंकि बाद में पौधा बड़ा होता है। यदि आप कम समय के लिए 4-5 साल के लिए करना चाहते हो तो 10 फीट की दूरी रख सकते हो पौधे से पौधे की दूरी। बाकी अगर आप ज़्यादा समय के लिए करना चाहते हो तो 15 फीट की दूरी रखें। तो इस टाइप से आप शहतूत का पौधा तैयार करके शहतूत की खेती कर सकते हो, क्योंकि ये भी कई कामों में आता है दोस्तों। मार्केट में अच्छा भाव मिलता है इसका शहतूत का भी। और ये भी एक औषधीय पौधा है। तो दोस्तों इस टाइप से आप शहतूत की खेती कर सकते हो। शहतूत भी दोस्तों मुख्यतः 2 प्रकार का होता है, एक ब्राउन कलर में आता है और एक रेड कलर में होता है, जो लास्ट में जैसे पकते पकते जाता है तो बिल्कुल ब्लैक कलर में हो जाता है। और एक थोड़ा वाइट ब्राउन कलर में होता है जो लास्ट में पकने पर वाइट हो जाता है। 2 कलर में मुख्यतः पाया जाता है, लेकिन रेड कलर वाला ज़्यादा पसंद करते हैं लोग बाग, तो आप रेड कलर वाला ही लगाएं। और सबसे बढ़िया कलम से पौधा तैयार करें। यदि आपके पास पुराना कोई हाइब्रिड का पौधा है तो उसी से तैयार करें, क्योंकि आपके नर्सरी से लाओगे तो पौधा महंगा पड़ेगा और कलम आपको जैसे पुराना पौधा है तो उससे ही आप पौधा तैयार कर सकते हो। उसी की 9 इंची की कलम लें और उसी को ही फरवरी में लगा दें, कलम के ऊपर गोबर लगा दें ताकि आपका पौधा जल्दी से ग्रो होगा। 3 महीने में फल देने लग जाएगा, लेकिन उस फलों को आप तोड़कर फेंक दें। तो इस प्रकार से आप शहतूत की खेती कर सकते हो। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।